स्वास्थ्य संजीवनी के सभी दर्शकों को हमारा नमस्कार। हमारे विशेष कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पुष्पेंद्र आर्य और मेरे साथ हैं देश के जाने माने प्राकृतिक योग चिकित्सक श्री अनिल बंसल। आप या आपके परिवार में यदि कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह की बीमारी से पीड़ित है तो यह मंच आप ही के लिए है। आप अपने प्रश्न हमसे पूछ सकते हैं। अनिल बंसल जी आपको बताएंगे कि आपके घर में, आपके रसोई घर में, आपके पास रखी हुई चीजें, आपके घर में मौजूद साग सब्जियां किस तरह से आपके लिए औषधि का कार्य कर सकती हैं। हम तक पहुंचने के लिए हमारे जो नंबर्स स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं उन पर आप बात कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपना प्रश्न हमें एसएमएस भी भेज सकते हैं। एसएमएस का कोड है जे ए बी, दीजिए स्पेस, आपका सवाल, आपका नाम, अभी भेज दीजिए five seven five seven five पर। बंसल जी प्रणाम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you sir, thank you.
चर्चा शुरू करेंगे। सबसे पहले लेते हैं एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, हिमांशु जी, बाराबंकी उत्तर प्रदेश से। हेलो हिमांशु जी, स्वागत है आपका हमारे शो में।
हेलो, Thank you.
क्या प्रश्न है?
मेरी मेरी सिस्टर को तेरह साल से चश्मा लगा हुआ है।
चश्मा देखो बेटे, ये तो उतरना देखो वैसे तो मुश्किल है, लेकिन फिर भी चश्मे का नंबर नहीं बढ़ेगा। एक तो क्या करना है, सुबह जब सूर्य निकलने लगे उससे पंद्रह मिनट पहले सूर्य के सामने चले जाएं और सूर्य को देखें दो तीन मिनट तक, बहुत ही अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन ज़्यादा देर ना देखें, पहले एक ही मिनट देख लें, जब वो निकलने लग रहा हो तब बेटे, ये नहीं है कि पूरा निकल ले तब देखना है, जब वो निकलने लगे जब तक दो तीन मिनट तक पाँच मिनट तक आप देख सकते हैं, उसके बाद फिर वो चेंज होता चला जाता है, तो इससे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। आप सूर्य निकलने से पंद्रह मिनट पहले चले जाएं वहीं पर, जो अपनी बहन को और आप भी ले चले, बहुत अच्छा ही रिजल्ट आएगा। और गाजर टमाटर चुकंदर का जूस भी है, इससे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा बहन को। तो एक तो गाजर टमाटर चुकंदर यानी बीट का जूस पिलाएं जब सर्दी का मौसम आए। और त्रिफला रात को, त्रिफला आंवला हरड़ बहेड़ा, त्रिफला रात को भिगो कर रख दें, सुबह उससे पानी से छींटे मारें और जो त्रिफला नीचे बच जाए उसमें मुल्तानी मिट्टी और दही मिलाकर सिर भी धोएंगे तो बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा। और गुलाब जल दिन में दो या तीन बार डालेंगे तो उससे और ज़्यादा लाभ मिलेगा। चश्मे का नंबर नहीं बढ़ पाएगा, हम इतना ही कह सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे उपाय करने से चश्मे का नंबर भी कम होने लग जाएगा। फ्रिज और आइटम ना खाएं, तली हुई चीज़ें ना खाएं, मैदा की चीज़ें ना खाएं, इससे भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा इनको।
कर्नाटक से एक एसएमएस डॉक्टर साहब हमारे पास आया है, लास्ट डिजिट है टू जीरो वन एट। इनका नाम है रेशमा, उम्र है बयालीस साल, अनमैरिड हैं। लिखती हैं कि मैं, मेरे पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और उस पर स्वेलिंग है पैरों में, चल भी नहीं पाती है। लिखा है कि दो मिनट के लिए भी मैं वॉक नहीं कर सकती हूँ। आपसे पूछना चाहती हैं क्या करना?
हाँ देखो, अगर सूजन है तो एक तो धनिया का पानी रात को भिगो दें, दो चम्मच लगभग धनिया, साबुत धनिया जिसे अक्खा धनिया भी हम बोल देते हैं, दो चम्मच एक गिलास पानी में यानी दो सौ एम एल में लगभग भी भिगो कर रख दें, दो, दो, दो चम्मच होते हैं। सुबह इस पानी को उबाल लें धनिया के साथ ही, जब पानी आधा रह जाए यानी सौ एम एल के लगभग रह जाए, एक तो छान के इसको पिए, ऐसे ही सुबह भिगो दें, शाम को पिए, ये सूजन को धीरे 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 कम कर देगा। दूसरा, गर्म पानी में नमक और फिटकरी डालकर पैरों की अच्छी तरह सिकाई कर लें। सिकाई करने के बाद ठंडे टॉवल से पोंछ लें। पोंछने के बाद हिप्स दीवार पर लगाकर पैरों को ऊपर कर लें, पैरों को खोल लें, बंद करें, एक पैर को आगे एक पैर को पीछे। ये कम से कम आधा घंटे तक क्रिया करेंगे तो इससे धीरे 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 सूजन पैरों की बिल्कुल ख़त्म होएगी।
ऐसे ही शाम के टाइम में भी कर लें, सुबह और शाम दोनों टाइम करेंगे तो उससे सूजन बिल्कुल भी पैरों की नहीं रहेगी। जो कईयों की पैरों की नीली नसें पड़ जाती हैं, वेरिकोस वेन्स की भी जो शिकायत हो जाती है वो भी उससे बिल्कुल ख़त्म होने लग जाती है।
कोलकाता से एक एसएमएस आया है डॉक्टर साहब, लास्ट डिजिट है वन जीरो डबल टू, नाम है प्रभजीत सिंह। इन्होंने लिखा है कि मेरी उम्र 20 साल है, मेरा जो शरीर का वजन 80 किलो है। लिखा है चेस्ट पर फैट बहुत ज़्यादा है, चर्बी बढ़ गई है, क्या करना चाहिए ताकि ये संतुलित नजर आए, बैलेंस दिखे।
देखो, एक तो खाना खाने के बाद एक कप गर्म पानी घूट घूट के पियेंगे तो उससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। पेट पर ठंडी पट्टी बांधे, कोई भी टॉवल नहीं छोड़े, अपने टाइट करके नहीं छोड़ दिया, पेट पर टाइट करके बांध दिया, ऊपर से शॉल मुखलर बांध ली, तो इससे पेट का मोटापा भी कम होगा, गैस कम बनेगी, एसिडिटी कम बनेगी, पेट में जो जलन होती है वो भी खत्म होगी, मतलब खाली एक नहीं कई बीमारियां खत्म होने लगेंगी। हार्ट तक की बीमारियों को बचा देता है, क्योंकि गैस के कारण ही हार्ट में बीमारी होती है, वो पहली स्टेज पर खत्म कर देता है। और दिन में छाछ का सेवन करें, हींग और जीरा डालकर, इससे भी वेट कम होने लगेगा। रात को दूध में हल्दी डालकर पिए। देखो, पहले हम सोचते थे कि दूध पीने से वेट बढ़ जाता है, अब तो अमेरिका में रिसर्च हो गई, उसके परिणाम आ गए कि रात को जो दूध में हल्दी डाल के पी, हल्दी तो उन्होंने नहीं लिखी, खाली दूध दूध लिखा था, तो उसके जो रिजल्ट आए, परिणाम आए, वो चूहों पर एक्सपीरियंस कराया, जो जिनको चूहों को पिलाया या जिन आदमियों को पिलाया, दोनों पर रिसर्च कर लिया, वो उनका वेट औरों की बजाय ज़्यादा बढ़ा है। तो जो दूध पीते हैं उनका वेट कम होता है, तो रात को दूध में हल्दी डाल के पियेंगे वो भी वेट कम हो गए। और ज़्यादा ही वेट है तो सफ़ेद पेठा होता है, इसके, इसका जूस सुबह पियेंगे तो उससे भी वेट कम होने लग जाएगा। और वैसे तो अब गर्मी का मौसम है, एक दो नींबू रोज़ निचोड़ कर गर्म पानी में पियेंगे, वो भी वेट को कम कर देगा।
आसनसोल वेस्ट बंगाल से एक एसएमएस हमें प्राप्त हुआ है, नाम है रंजीत कुमार तिवारी, उम्र है 22 साल, कद लिखा है पाँच फुट चार इंच इन्होंने अपना कद लिखा है, लेकिन अपना कद अभी और बढ़ाना चाहते हैं, हाइट को इंक्रीज करना चाहते हैं। आपसे पूछते हैं कि इनको क्या करना चाहिए।
देखो, कद बढ़ाने के लिए तो सबसे अच्छा उपाय है गाजर, टमाटर, चुकंदर यानी बीट, इसका जूस पिए, ये कद को बढ़ा देता है। क्योंकि जो हार्मोन्स की कमी हो जाती है, किसी तरह की भी कमी हो जाती है जिसके कारण हाइट रुक जाती है, वो प्रॉपर तरीके से खोल देता है और काम करता है। इसका कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। अपने तीन महीने लग के पी ले जब सर्दी का मौसम आए तो इससे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। अभी जैसे सर्दी का मौसम नहीं है, गर्मी है, तो अभी अनार का जूस पिए, इससे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। और एक बार लटके कहीं पर पूरे शरीर को खींचे, मतलब जैसे लेट के हाथों को पीछे ले जाए, ये क्रिया करेंगे। और suryanamaskaar की क्रिया करें सूर्य के सामने जाकर सुबह सुबह, तो हाइट बहुत अच्छी निकलने लगेगी।
वैदिक उपचार संस्था के जितने भी नुस्खे हैं, जितने भी उपाय हैं, वे निश्चित तौर पर हमारे लिए कारगर होते हैं, रामबाण का काम करते हैं। हम प्राकृतिक योग चिकित्सा के माध्यम से बड़ी से बड़ी बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। हमारी चर्चा भी बनी हुई है, आप देख रहे हैं स्वास्थ्य संजीवनी। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।